Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि किसी भी एग्ज़ाम में ट्रेंडिंग टॉपिक पूछने का जो ट्रेंड है ये चला आ रहा है और अभी कौन सा टॉपिक ट्रेंडिंग में है, ये है एनएसए यानी कि नेशनल security act. आप सभी न्यूज़ में देख भी रहे होंगे और ये जो टॉपिक है ये पेपर में भी काफ़ी आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम एनएसए के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एनएसए होता क्या है, कब लगाया जाता है, इसमें सज़ा के क्या प्रावधान हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट एनएसए के कुछ अपवाद भी हैं, तो इन्हें भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए, यदि हम इसकी हिस्ट्री की बात करें तो जो नेशनल security act है एनएसए, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, ये अस्तित्व में आया था 23 सितंबर 1980 को। ये डेट आप याद रख लीजिए। ये दो की पॉइंट है इस एक्ट के। पहला तो ये कि ये अस्तित्व में आया था 23 सितंबर 1980 को और किसके शासनकाल में आया था? इंदिरा गांधी जी के शासनकाल में। दूसरा मेन पॉइंट ये है कि एनएसए एक्ट के तहत बिना किसी आरोप के, ध्यान दीजिए, बिना किसी आरोप के व्यक्ति को 12 महीने तक की जेल हो सकती है। तो सबसे पहले मैं आप लोग बता दूं एनएसए के बारे में। देखिए, जो नेशनल security act है, ये एक्ट केंद्र या राज्य सरकार को यदि ऐसा लग रहा है कि व्यक्ति देश की कानूनी व्यवस्था को चलाने में बाधा डाल रहा है, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, यदि वह कानून व्यवस्था को चलाने में बाधित बन रहा हो या बाधा डाल रहा हो, तो संबंधित सरकार द्वारा व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता है और इसके अंतर्गत गिरफ्तार किए हुए व्यक्ति को 12 महीने तक की जेल हो सकती है। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि देखिए, जो एनएसए एक्ट है, इस एक्ट के तहत संबंधित अधिकारी को ये पावर होती है कि वो संदिग्ध व्यक्ति को बिना कारण बताए पाँच दिनों तक, ध्यान दीजिएगा, बिना कारण बताए पाँच दिनों तक कैद में रख सकता है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में दस दिन, विशेष परिस्थितियों में दस दिन कैद में रख सकता है, लेकिन उसके बाद यदि उसे कैद में रखना हो तो इसके लिए संबंधित अधिकारी को राज्य सरकार की अनुमति प्राप्त करनी होगी और राज्य सरकार की अनुमति के बाद ही उसे दस दिन से अधिक कस्टडी में रखा जा सकता है। तो ये आप याद रखेंगे। और एनएसए के तहत गिरफ्तार व्यक्ति, जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है इस एक्ट के तहत, ये सरकार द्वारा किसी भी सलाहकार बोर्ड में अपील तो कर सकता है, लेकिन ध्यान दीजिएगा, अपील कर सकता है लेकिन उसे मुकदमे के दौरान वकील की सहायता प्राप्त नहीं होगी, यानी कि वकील रखने का हक नहीं होगा गिरफ्तार व्यक्ति को। तो चलिए इसे हम समझते हैं। अब ये चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है, तो आप सभी जानते हैं, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में जिन्हें हम कोरोना वॉरियर्स के नाम से जान रहे हैं, हमारे मेडिकल स्टाफ और पुलिस और नर्सेज, तो देखिए इनके साथ जो मिसबिहेव किया जा रहा है, कई जगह पत्थरबाजी की जा रही है, जिसके कारण इन्हें कई बार चोट भी पहुंची है और इसी के कारण जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है, इनके द्वारा कुछ संदिग्ध व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया है, इसलिए ये चर्चे में है और न्यूज़ में और पेपर में ये चर्चे का विषय बना हुआ है।
तो चलिए डिस्कस करते हैं। और एनएसए को समझने के पहले हमें सबसे पहले समझना होगा आर्टिकल 22 के बारे में। यदि आप बेस अच्छे से समझ जाएंगे तो आपको आगे की चीज़ें भी आसान लगेंगी। देखिए, जो आर्टिकल 22 है हमारे संविधान का, वो कहता है गिरफ्तारी के विरुद्ध संरक्षण, यानी कि यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है तो उसके पास कुछ पावर होती हैं। पावर ये होती है कि उस व्यक्ति को बिना कारण के गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। ये है आर्टिकल 22 का पार्ट वन। इसके बाद दूसरा ये है कि 24 घंटे के भीतर उस व्यक्ति की अदालत में पेशी आवश्यक है। और यहाँ पर 24 घंटे का मतलब ये है कि 24 घंटे के भीतर अदालत में पेशी तो आवश्यक है, लेकिन यात्रा अवधि को छोड़कर, यानी कि यात्रा करने में जितना समय लगा है उसे यदि निकाल दिया जाए तो 24 घंटे के भीतर व्यक्ति को अदालत में पेश किया जाना आवश्यक है। तीसरा ये कहता है कि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को अपना वकील रखने की इजाज़त है। ये तीन मेन पॉइंट है आर्टिकल 22 के। इसके बाद जो निवारक निरोध अधिनियम है, इसे हम कहते हैं प्रिवेंशन डिटेक्शन लॉ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब ये पीडीएल ये क्या है, तो देखिए इसके बारे में आप लोग बता दूं, इसे बहुत सिंपल लैंग्वेज में हम समझना चाहेंगे। ऐसा कानून जो आर्टिकल बाईस एक, बाईस दो और बाईस तीन के अधिकारों का उल्लंघन करे, ये कहलाता है निवारक निरोध अधिनियम। या दूसरी भाषा में उपरोक्त तीनों कानूनों के अपवाद को ही कहा जाता है निवारक निरोध अधिनियम। और इस कानून के अंतर्गत संसद समय-समय पर नए-नए कानून बनाते रहती है और नए-नए कानून बनाए भी गए हैं, इसे हम समझेंगे। अब देखिए, निवारक निरोध अधिनियम के तहत जो पहला कानून लाया गया ये था पीडीए। पीडीए यानी कि प्रिवेंशन डिटेक्शन एक्ट, और आतंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए ये एक्ट लाया गया था 1950 में। इसके बाद एनएसए यानी कि नेशनल security act ये लाया गया 1980 में इंदिरा गांधी जी की सरकार में। तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि एनएसए ये किस तरह का कानून है, तो एक निवारक निरोध अधिनियम है, इसलिए ये आप लोगों को याद रखना है। और देखिए, आप इसे ऐसे कनेक्ट करके याद रखेंगे कि 1950 में जो पीडीए आया था ये उतना कारगर नहीं था, इसलिए एक नया कानून लाया गया जिसे नाम दिया गया टाडा। और ये टाडा कानून ये लाया गया था 1986 में। देखिए, जो टाडा कानून था ये कठोर कानून था जिसके अंतर्गत जो पुलिस है ये व्यक्ति को छः माह तक की कस्टडी में रख सकती है, यानी कि जिस व्यक्ति को गिरफ्तार करेगी उसे छः माह तक कस्टडी में रख सकती थी। और ये कठोर कानून था जिसके कारण जनता रुष्ट होने लगी और इसकी कड़ी आलोचना भी करने लगी, जिसके कारण वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में टाडा कानून को समाप्त कर दिया गया। तो टाडा कानून ये आया तो था 1986 में, लेकिन समाप्त कर दिया गया उन्नीस सौ पंचानवे में। इसके बाद जब कारगिल युद्ध हुआ, कब हुआ था? 1999 में। तो कारगिल युद्ध हुआ जिसके कारण एक नया कानून बना आतंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए, और इस कानून को नाम दिया गया पोटो। और यहाँ पर पोटो की फुल फॉर्म बनती है प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑफेंस, ये है पोटो। इसके बाद इसी पोटो का नाम बदल दिया गया 2002 में और इसका परिवर्तित नाम कर दिया गया पोटा।
तो पोटा की फुल फॉर्म बनती है prevention of terrorism activity act. ये है पोटा की फुल फॉर्म। इसके बाद वर्ष 2002 में, सॉरी वर्ष 2004 में जब कांग्रेस की सरकार आई, यानी कि 2004 में जब यूपीए की सरकार आई, तो एक नया कानून बना जिसका नाम हुआ यूएपीए। यूएपीए यानी कि अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट, जो कि लाया गया यूपीए के द्वारा। तो देखिए, ये जितने मैंने आप लोगों को कानून बताए हैं, ये सभी निवारक निरोध अधिनियम है और यहाँ पर यानी कि आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं एनएसए के बारे में। अब जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था, जो नेशनल security act है इसके कुछ अपवाद भी हैं। अपवाद कुछ इस तरह से हैं। सबसे मेन अपवाद है इसका आर्टिकल 22, क्योंकि आर्टिकल 22 एक क्या कहता है कि इस कानून के अंतर्गत पुलिस किसी भी व्यक्ति को बिना किसी कारण के गिरफ्तार नहीं कर सकती, यानी कि यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करना है तो उसका रीज़न बताना पड़ेगा। लेकिन एनएसए एक्ट के तहत व्यक्ति को ये अधिकार नहीं है, यानी कि पुलिस व्यक्ति को बिना किसी कारण के भी गिरफ्तार कर सकती है। यह इसका मेन अपवाद। इसके बाद आर्टिकल बाईस दो ये कहता है कि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को 24 घंटे के भीतर ही अदालत में पेशी आवश्यक है, तो एनएसए एक्ट के तहत ये अधिकार व्यक्ति को नहीं दिए गए हैं। इसके बाद आर्टिकल बाईस तीन ये कहता है कि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को वकील रखने की इजाज़त है, जबकि एनएसए एक्ट के तहत ये भी अधिकार व्यक्ति को प्रोवाइड नहीं कराए गए हैं। ये है इसके तीन मुख्य अपवाद। आप इसे और दूसरे तरीके से समझ सकते हैं। जो सीआरपीसी की धारा 50 है, सीआरपीसी यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, सीआरपीसी की धारा 50 ये कहती है कि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को गिरफ्तारी का कारण जानना आवश्यक है, यानी कि कारण जानने का अधिकार है। लेकिन ये भी इसका अपवाद है क्योंकि एनएसए एक्ट के तहत व्यक्ति के ये अधिकार भी समाप्त हो जाते हैं। साथ ही सीआरपीसी की धारा छप्पन और छिहत्तर के अनुसार 24 घंटे के भीतर ही व्यक्ति की अदालत में पेशी आवश्यक है, लेकिन एनएसए एक्ट के तहत ऐसा कुछ भी संभव नहीं हो पाता है। अब देखिए, एनएसए से ही रिलेटेड यानी कि नेशनल security act से ही रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जो कि क्विज के फॉर्म में है, जो कि आप लोगों को सॉल्व करने हैं और ये एग्जाम का पार्ट बन सकते हैं। सबसे पहले यदि बात हम करें इसके अस्तित्व की, तो एनएसए ये कब अस्तित्व में आया था? तो अभी मैंने बताया है ये इंदिरा गांधी जी की सरकार में 23 सितंबर 1980 को अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, एनएसए ये किस तरह का कानून है? तो ये है निवारक निरोध कानून यानी कि prevention detection act. Next question है, किस सरकार के दौरान राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम बनाया गया था? तो अभी मैंने बताया है ये बनाया गया था इंदिरा गांधी जी की सरकार के दौरान 1980 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम का दूसरा नाम कौन सा है? तो इसका दूसरा नाम है रासुका, और यहाँ पर रासुका की फुल फॉर्म है राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, यही है रासुका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 1980 के तहत किसी संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी आरोप के कितने महीने तक की जेल हो सकती है? तो देखिए, अभी मैंने बताया है 12 महीने तक की जेल हो सकती है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ आप और ऐड कीजिएगा कि इस 12 महीने की जेल के दौरान यदि उस व्यक्ति के खिलाफ नए सबूत मिलते हैं तो नए सबूत मिलने की स्थिति में ये अवधि 12 महीने से भी अधिक बढ़ाई जा सकती है। और संबंधित अधिकारी को, यानी कि जिस अधिकारी ने उस व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, तो गिरफ्तार करने का रीज़न राज्य सरकार को, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को बताना होगा कि इस व्यक्ति को क्यों गिरफ्तार किया गया है। एनएसए के तहत कितने दिनों के लिए गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसके आरोप का खुलासा किए बिना हिरासत में रखा जा सकता है? तो इसकी अवधि तो है दस दिन, लेकिन इसके बाद राज्य सरकार की अनुमति के बाद ही इसे कस्टडी में रखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आपराधिक प्रक्रिया संहिता यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी के आधार पर सूचित करने का अधिकार है, यानी कि उसे किस आधार पर गिरफ्तार किया गया है ये रीज़न बताने का अधिकार है सीआरपीसी की धारा 50 के अनुसार। लेकिन अभी मैंने बताया है एनएसए के तहत ये सारे अधिकार समाप्त हो जाते हैं। किस धारा के अंतर्गत व्यक्ति को 24 घंटे के भीतर न्यायालय में पेश करना आवश्यक होता है? तो अभी मैंने बताया है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की धारा छप्पन और छिहत्तर के अनुसार व्यक्ति को 24 घंटे के भीतर ही अदालत में पेशी आवश्यक है, लेकिन एनएसए के तहत ये भी अधिकार व्यक्ति के समाप्त हो जाते हैं। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट की पॉइंट है जो कि एग्जाम का पार्ट बन सकते हैं। छोटी-छोटी चीज़ें हैं, बस आप लोगों को याद रखनी है। तो दोस्तों ये थे एनएसए से रिलेटेड सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आप लोगों को याद रखने हैं। आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। यदि पसंद आया है तो अपनी स्टडी रिलेटेड ग्रुप पे प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.